हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है master G programming video tutorials में। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम eclipse में प्रोग्रामिंग करेंगे। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम, सिंपल जो हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम होता है, जो सबसे पहला प्रोग्राम होता है किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, वो कैसे बनाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि जो eclipse है उसमें किस तरीके से आपको प्रोजेक्ट क्रिएट करना है, उसके अंदर फिर फाइल बनानी है आपको डॉट java नाम की, तो वो किस तरीके से होगा। जैसे कोड ब्लॉक्स में हमने प्रोजेक्ट क्रिएट करते थे, उसके बाद उसके अंदर फाइल्स बना देते, वैसे ही काम कुछ इसमें हमें करना है। तो मैंने पहले से बना कर रखा है, पर मैं आपको बता दूं कैसे करेंगे। फाइल में जाकर न्यू प्रोजेक्ट का नाम लिख दीजिए, फिर आप यहाँ पर कोई भी प्रोजेक्ट का नाम लिख सकते हैं आप। फिनिश कर दीजिए, यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। प्रोजेक्ट क्रिएट जैसे मैंने यहाँ पर हो चुका है क्योंकि मैं पहले से बना चुका हूँ। उसके बाद अगर इसमें फ़ाइल ऐड करनी है तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे क्लास नाम की चीज़ को आपको ऐड करना है। कोई भी आप क्लास का नाम दे सकते हैं, जो भी आप क्लास का नाम देंगे वो आपका प्रोग्राम में भी वही क्लास का नाम होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट डॉट java क्लास नाम बना दिया। अब हम प्रोग्रामिंग स्टार्ट करते हैं। प्रोग्रामिंग किस तरीके से होगी, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमें सबसे पहले एक पैकेज कॉल करना पड़ेगा फर्स्ट, जो कि आपके प्रोजेक्ट होगा। उस पैकेज को जब हम कॉल करेंगे तब उसमें प्रोग्रामिंग स्टार्ट कर पाएंगे। अगर eclipse में आप पैकेज को कॉल नहीं करेंगे, यानी कि जो आपका प्रोजेक्ट का नाम है आप उसको कॉल नहीं करेंगे, तो प्रोग्राम एरर दिखाएगा। तो आप एक काम कर सकते हैं, अगर आपको ये पैकेज को कॉल नहीं करना है तो आप डायरेक्टली सिंपली एक फ़ाइल बना लीजिए डॉट java नाम की, और उसमें पैकेज कॉल करने की ज़रूरत नहीं है। पर जैसे कि मैंने यहाँ पे एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया है फर्स्ट नाम का, तो मैंने को उसको पैकेज को कॉल करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम पैकेज कॉल करेंगे फर्स्ट नाम का, तो पैकेज कीवर्ड का यूज़ करेंगे, पैकेज फर्स्ट। ये थोड़ा सा डिफरेंट है सी प्लस प्लस से। उसके बाद सेमीकोलन। अब हम क्लास क्रिएट करेंगे। मैं आपको बता दूं कि Java fully object oriented programming language है और इसमें क्लास का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर क्लास बनाना इंपॉर्टेंट है। तो क्लास का नाम वही होगा जो आपकी फाइल का नाम है, जो कि फर्स्ट है, तो क्लास फर्स्ट। फिर उसके बाद मेन फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं हम क्लास के अंदर। इसमें जो मेन फंक्शन होता है वो क्लास के अंदर ही होता है। सी प्लस प्लस में हम क्लास के बाहर बना देते हैं मेन फंक्शन, पर यहाँ पे क्लास के अंदर ही मेन फंक्शन क्रिएट करेंगे। वो इस तरीके से क्रिएट होगा, आप देख सकते हैं पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, और उसमें उसमें जो आर्ग्यूमेंट्स होंगे वो स्ट्रिंग ए आर जी एस होंगे। तो मैं आपको इस पूरी लाइन का मतलब बताऊंगा। इसके पहले आगे देख लें ये मेन फंक्शन में। मेन फंक्शन के बाद फिर करली ब्रेसेस जैसे हम करते हैं उसके बाद इसमें आउटपुट के लिए जैसे इसमें होता था सी आउट, इसमें होता है पूरे का पूरा एक statement system dot out dot print L N. इसके बाद राउंड ब्रैकेट, राउंड ब्रैकेट में डबल कोट्स के अंदर हम जो भी मैसेज आपको प्रिंट करवाना है आप वो लिखिएगा और उसके बाद सेमीकोलन। तो ये जो स्टेटमेंट है आपका पूरा का पूरा ये वैसा का वैसा सेम है जैसा हम उसमें करते हैं सी प्लस प्लस में, बस बस सिंटेक्स का थोड़ा सा फ़र्क है। उसमें हम सी आउट करते हैं, उसमें हम सी आउट और लेस देन लेस देन जो कि हमारे आउटपुट स्टेटमेंट्स को सिंबल्स को यूज़ करना पड़ता है। यहाँ पर हमें वैसा कुछ नहीं करना है, हमें यहाँ पर स्टेटमेंट लिखना है system dot out dot print L N और हेलो गाइज। तो ये मैंने स्टेटमेंट प्रिंट किया है और हमें प्ले करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ऑप्शन है इस पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पे आपका आउटपुट जनरेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आउटपुट जनरेट हो चुका है, हेलो गाइस आउटपुट जनरेट हो चुका है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से प्रोग्राम में ये जो कीवर्ड्स हैं उनका क्या यूज़ है। सबसे पहले जैसे मैंने पैकेज कॉल किया फर्स्ट, उसके बाद क्लास क्रिएट करी क्लास फर्स्ट नाम की। उसके बाद main function, main function public है, पब्लिक ही रहेगा मेन फंक्शन क्योंकि हम मेन फंक्शन के सारे वेरिएबल्स को कहीं भी यूज़ करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं। उसके बाद स्टैटिक, स्टैटिक क्या करता है, उस मेन फंक्शन को अलाउ करता है कि वो बिना इंस्टेंस के आप उसको कॉल कर सकते हैं। इंस्टेंस से कॉल करने का मतलब ये है, कोई भी हम मेथड क्रिएट करते हैं क्लास के अंदर तो आपको पता होगा कि उन क्लास के ऑब्जेक्ट से ही उस मेथड को आप कॉल कर सकते हैं। पर जब हम स्टैटिक लगा देते हैं उस मेथड के आगे तो स्टैटिक मेथड बन जाता है, तो हमें फिर उसके ऑब्जेक्ट के थ्रू कॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो हम स्टैटिक मेन करेंगे तो जिससे कि हमें मेन फंक्शन डायरेक्टली कॉल हो जाए और हमें उसके ऑब्जेक्ट से कॉल ना करना पड़े। इसके बाद वॉइड यानी रिटर्न टाइप उसका वॉइड है, कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करेगा। मेन फंक्शन उसका नाम है मेन, और स्ट्रिंग आर जी एस यानी कोई भी आर्ग्यूमेंट्स है तो स्ट्रिंग कैरेक्टर्स की एरे है अपनी, तो वो हम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। उसके बाद सिस्टम, सिस्टम डायरेक्टली कीवर्ड है जो कि कॉल करेगा सिस्टम के सारे पैकेजेस को। उसके बाद आउट मतलब आउटपुट लेंगे हम स्क्रीन के ऊपर, और प्रिंट एल एन यानी प्रिंट करना है हमें आउटपुट, और एल एन का मतलब होता है लाइन चेंज। अगर हम एल एन हटा भी देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर एल एन की वजह से लाइन चेंज हो जाएगी, नेक्स्ट लाइन पे कर्सर पहुंच जाएगा। और हेलो गाइस, तो वो जो स्टेटमेंट है वो एग्जैक्टली प्रिंट होकर आपके सामने आ जाएगा। तो ये सिंपल सी एक प्रोग्रामिंग थी जिसमें मैंने आपको बताया कि किस तरीके से हम प्रिंट एल एन का यूज़ करते हैं, सिस्टम किस तरीके से आउटपुट लेते हैं हम स्क्रीन पर। ये थोड़ा सा डिफरेंट था। तो अब हम आगे बताएंगे आपको वेरिएबल्स के बारे में।
टोकन्स, कीवर्ड्स जो कि बहुत सारे होते हैं, तो उनके बारे में आपको बताऊंगा मैं। और आगे ट्यूटोरियल्स में हम JAVA के बारे में और भी चीज़ें पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thank you, और सब्सक्राइब करना ना भूलिए मेरा चैनल जिसका नाम है Master-G.